शुभ अपराह्न बच्चों, आज हम सभी चिट्ठी का सफ़र पाठ से संबंधित कुछ व्याकरण कार्य का अभ्यास कार्य करेंगे, उसे अच्छी तरह से पढ़ेंगे बार बार पढ़ेंगे और फिर उसे अपनी लेखन पुस्तिका में लिखेंगे और याद करेंगे। तो शुरू करते हैं। पहला है विलोप शब्द, उल्टे अर्थ वाले शब्द, विपरीतार्थक शब्द। पहला शब्द स्वस्थ, अस्वस्थ, दुर्गम, सुगम। दुर्गम का अर्थ बताया गया है बच्चे कि जहाँ पहुँचना मुश्किल हो तो सुगम का अर्थ हो गया जहाँ पहुँचना आसान हो, जो रास्ता बहुत सरल हो। सस्ता, महँगा, खास, आम, होनी, अनहोनी, जीवन, मरण, सीमित, असीमित, लोकप्रिय, अलोकप्रिय, बदलाव, ठहराव, उपयोगी, अनुपयोगी। इसे आप अच्छे से याद कर लेंगे। अगर कोई शब्द आपको कठिन लगे तो आप सिंपल सा उसका वाक्य बना लेंगे तो आपको उसका अर्थ और भी स्पष्ट हो जाएगा। तो हम सभी बढ़ते हैं अब दूसरे अभ्यास कार्य की ओर। दूसरा अभ्यास कार्य भी पुस्तक से ही संबंधित है। ये है, ये विशेष संज्ञा शब्द है, उससे विशेषण शब्द बनाया गया है। इसको हम एक तरह से एक अनेक शब्द के बदले एक शब्द में भी का भी कह सकते हैं। तो जैसे आपने पढ़ा है पाठ में कि किसी जगह का पता लिखने के लिए हम छोटी भौगोलिक इकाई से शुरू करते हैं और बड़ी भौगोलिक इकाई की ओर बढ़ते हैं। तो भौगोलिक किससे बना? भूगोल एक विषय है, उससे बना भौगोलिक। इस जगह की भौगोलिक स्थिति ये है, ये ये दक्ष, इतना दक्षिण में है, इतना पूरब में है, इतना उत्तर में है, ये भौगोलिक स्थिति कहीं का लोग बताते हैं। तो भूगोल से संबंधित हो गया भौगोलिक। उसी तरह से समाज से संबंधित सामाजिक, परिवार से संबंधित पारिवारिक, मास से संबंधित मासिक, धर्म से संबंधित धार्मिक, वर्ष से संबंधित वार्षिक, सप्ताह से संबंधित साप्ताहिक, विज्ञान से संबंधित वैज्ञानिक, इतिहास से संबंधित ऐतिहासिक, दिन से संबंधित दैनिक और संस्कृति से संबंधित सांस्कृतिक।
तो लिखते समय बच्चे ध्यान देंगे आप, खास करके जब समाज, सामाजिक नहीं लिख करके बच्चे सामाजिक लिख देते हैं, आ की मात्रा छोड़ देते हैं और पढ़ भी उसको वैसे ही लेते हैं, लिख लेते हैं। सामाजिक, थोड़ा ध्यान देकर पढ़ना होता है। पारिवारिक, मासिक, धार्मिक, वार्षिक। आप इस वाक्य बनाएँगे तो और क्लियर हो जाएगा। वर्ष से संबंधित वार्षिक, हमारी वार्षिक परीक्षाएँ शुरू होने वाली हैं। आज हम धार्मिक स्थल पर घूमने जा रहे हैं। हमारा पारिवारिक संबंध बहुत अच्छा है। हमें अपनी सामाजिक स्थिति सुधारनी चाहिए। ये हमारा साप्ताहिक कार्यक्रम है। ये एक वैज्ञानिक कार्यक्रम है। यह एक ऐतिहासिक इमारत है। हम, ये हमारा दैनिक, ये आज का हमारा दैनिक कार्यक्रम है। हम सभी आज एक सांस्कृतिक आयोजन देखने जा रहे हैं। तो सब में एक विशेषता, कैसा आयोजन? तो सांस्कृतिक आयोजन। कौन सी परीक्षाएँ? तो वार्षिक परीक्षाएँ। तो इस तरह से आप इसको समझ कर पढ़ेंगे, लिखेंगे और कभी फुर्सत मिले तो इससे एक एक वाक्य भी बना लेंगे तो आपकी जानकारी और भी पुख्ता हो जाएगी। अब इसी पाठ से संबंधित एक और अभ्यास कार्य है बच्चे, उसकी ओर बढ़ते हैं। यह है पर्यायवाची शब्द। शब्द अर्थ तो हमने पढ़ लिया, लेकिन पर्यायवाची शब्द होता है कि उस शब्द का कोई एक शब्द को कई रूप में प्रयोग किया जाता है तो उसे पर्यायवाची शब्द कहते हैं। एक शब्द के अनेक नाम, जैसे पत्र, चिट्ठी, खत, पानी, जल, नीर, बहुत नाम है पानी का, जल, नीर, सलील, तोय, बहुत नाम है, लेकिन नहीं, अभी हमें दो दो ही पढ़ना है। राजा, नृप, नरेश, पक्षी, खग। अच्छा, पक्षी ही लिखा लिखा गया है, यहाँ विहग होगा। एक नोट कर लो बच्चे, आप अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा। खग, विहग, चिड़िया, इमारत, महल, भवन, कबूतर, कपोत, रक्तलोचन, रास्ता, राह, पथ, संदेश, समाचार, हाल, संदेशवाहक, प्रतिनिधि, राजदूत, संवदिया भी बोला जाता है उसको, संवाद लाने वाला संवदिया, घरेलू भाषा में संवदिया आया है। निरंतर, लगातार, हमेशा। तो ये पर्यायवाची शब्द हैं। हो सकता इसका एक एक और भी नाम हो सकता है, लेकिन दो दो ही याद कर लो, वही बहुत है। तो बच्चे, ये जितने अभ्यास कार्य आपको दिए गए हैं, इसके जितने शब्द लिए गए हैं, मुख्य शब्द, वो सभी पाठ से ही संबंधित लिए गए हैं। आप ध्यान देंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो आप इसका अच्छी तरह से अभ्यास करेंगे, बोल बोल कर इसको पढ़ेंगे, बोल बोल कर लिखेंगे। बोल बोल कर पढ़ने और लिखने से अशुद्धियाँ कम होती हैं। और जब आपने लिख लिया, लिखने के बाद तो कम से कम दो बार अवश्य पढ़ लें, क्योंकि लिखते समय हो सकती है कुछ गलतियाँ हो जाएँ, लेकिन जब उसको आप ध्यान देकर, देख करके, उंगली रख करके पढ़ेंगे तो आपको खुद से समझ में आ जाएगा कि आपने गलत लिखा है और उस उस समय उसकी अशुद्धियाँ सुधार सकते हैं। तो बच्चे, जब आप अपनी लेखन पुस्तिका में इसे लिख कर भेजेंगे तो तुरंत लिख करके उसको सेंड नहीं करेंगे, उसको कम से कम दो बार उंगली रख करके पढ़ लेंगे, तब आप उसे कक्षा ग्रुप में सेंड करिएगा। धन्यवाद बच्चे। धन्यवाद बच्चे।